आप सबको मेरा नमस्ते ये सेशन में हम लोग आपको दो टुटॉर्ल दिखाने वाले हैं आपको मालूम है कि फिल्ड में बच्यों का वजन बढ़ता नहीं है बहुत सारी आशा और आंगनवाडी वरकर बोलते हैं 500 ग्राम बढ़ा 500 ग्राम बढ़ा 500 ग्राम बिल्कुल वजन बहुत कम बढ़ा हुआ है इस्पेशली पहले दो तिन महिने में बच्यों का वजन मिनिममम 900 ग्राम से 1 किलो वजन बढ़ना चाहिए मिनिममम ठीक है तो उसके क्या कारण हो सकते हैं क्योंकि वजन नहीं बढ़ता है तो उसके कारण होता है 90 प्रतिशत कारण स्तनपान के कारण है तो यह पहला वाला टुटॉल है उसमें हम लोग ने आपको बताया है कि स्तनपान के क्या कारण हो सकते जिसे बच्चे का वज़न नहीं बढ़ेगा सबसे पहला कारण तो यह है कि अगर बच्चे को पहले जैसे बच्चा पैदा हुआ तुरंत मा का दूद नहीं दिया बच्चे को तोड़ा टाइम हो गया एक दो गंटा हो गया तीन गंटा हो गया चार गंटा हो गया तो वो बच्चे का वज़न मा को दूद कम आता है जब तुरंत दूद नहीं पिलाते है बच्चा बरबर सीखता नहीं है कैसे सन पे लगना, कैसे जूसना तो वो कारण एक हो सकता है दूसरा अगर टेकनीक ठीक नहीं है ठीक है? बच्चे का मुँ बड़ा कुला नहीं है नीचे का काला भाग मुँ में गया नहीं है बच्चा बहुत दूर से दूर पिल रहा है, नस्दीक से उसको बिलकुल होट और उसके जो ठुटी है, ये जो चिन है, वो बिलकुल दिखना नी चाहिए, तो वो है, रात में अगर दूर नहीं पिलाया, बहुत सारी मदर ऐसी होती है कि रात में बच्चा आराम से 7-8 गंटा होता है, मा को बोलना है कि अगर 3 गंटे में बच्चा नहीं उठा तो उसको उठा के दूर पिलाओ, दिन में अगर बच्चा बहुत सोरा है तो मा को बताओ कि 2 गंटे में अगर बच्चा नहीं उठा तो उसको उठा के दूर पिलाना है, अब definitely पहले 2-3 मैना, पीचे का जो पूरा स्टन खाली होके दूसरी बाजू देना है अगर सिफ माने एकी बाजू दूद पिलाया दूसरी बाजू दूद दिया ही नहीं तो वो बचे कभी वजन जितने बढ़ना चाहिए उतना नहीं बढ़ता है अगर दूसरा मा को बताना है कि वो कैसे जानेगी कि पीछे का दूद बच्चे को मिला है की नहीं तो वो भी हम लोगे ने टोट्रोल में दिखाया हुआ है यो जो हमारा घ्रास sugar hold है उस में दिखाया हुआ है कि कैसे ज Whats दूद थोड़ा निकाल के देखेगी के आगे का दूध है कि पीछे का दूध है पीछे का दूध है यो फिहने में द्रॉप से आएंगे गाडे वाले गाडे दूद के उसका मतला पी पुरा स्थान खतम हो गया है तो वो आपको ध्यान में रखना है दूसरे भी बहुत सारे स्थान के कारण हो सकते हैं आप देखें यह तो टॉल में कभी-कभी क्या होता है कि बच्चे को मां हमें कभी-कभी पिलाती है गुट्टी पिलाती है उपर का कुछ दूद दे दिया इंफेक्शन हो गया ठीक है तो वो आपको मां को बताना है कि यह सब उपर की चीज कुछ भी देने की जरूरती है गर्मी में भी पानी देने की जरूरती है मां के दूद में बहुत अच्छा पानी की मात्र रज़ने हम सिर्फ इन दोडुर्सre सब्सक्राइब सकती है वुण prefij canis समय तो माँ मांसेटरीं का बजर के किसे अर नीए में दोड़र होताइब तो अगर मा बहुत टेंशन में है, मा गुस्से में है, मा दुखी है, मा को दर्द हो रहा है, तो वो बहुत सार ऐसे कारण है जिससे मा को दूद नहीं आएगा, जो ऑक्सिटोसिन रिफ्लेक्स है, वो ऑक्सिटोसिन रिफ्लेक्स वो कम आएगा, तो वो आपको ध्यान में जुलाब हो गया, बहुत बच्चा वीक है, कलेफ पैलेट है, कलेफ लिप है, तो उसमें भी बच्चे को ज्यादा दूद नहीं किच सकेगा, बच्चे का जो टोन है, मतलब बहुत ऐसा सुस्त है, बच्चा प्रीमच्चुर है, मतलब बहुत जली पैदा हुआ है, तो अगर माँ सब्सक्राइब बहुत ही कुपोशित है, अगर थोड़ी सी है, तो मुझे कोई प्रॉबल्म नहीं है, हम लोग बहुत अच्छा रिजल्ट देखते हैं, हम लोग आरे हमारे प्रोग्राम में की माँ अगर कुपोशित है, अगर बच्चे को टीक तर से दूद पल पला सकते हैं, बिल्कुल पला सकते हैं, बिल्कुल पला सकते हैं, अगर प्रेग्नेंट हैं, तो डेफिनितली दूद पला सकते हैं, अगर बच्चा आया, दूसरा बच्चा आया, तो एक स्थन वो नए बच्चे के लिए और दूसरा स्थन है, वो बड़े बच्चे के लिए रख सती है, जितना बच्चा कीचे गा, उतना दूद आएगा, तो वो आपको ध्यान में रखना है, उसको हम लोग tandem breastfeeding बोलता है, तो दोनों बच्चों को दूद चालो रखना है, ठीक है, तो यह आपकी दोनों tutorial है, आपको definitely मज़ा आएगा देखने के लिए, देखने में, और यह देखें आप और यह सारे information आप माता को और दूसरे family members को share क कीजिए, अनुचित स्तनपान के कारण वजन ना बढ़ने के बारे में बने spoken tutorial में आपका स्वागत है, इस tutorial में हम जानेंगे, स्तनपान से जुड़े वो कारण जिन से शिशू को जरूरत के मुताबिक स्तन का दूद नहीं मिल पाता है, उन कारणों के लिए दी गई सही सला शिशू के पैदा होने से लेकर छे महीने की उम्र तक वजन के कम बढ़ने का एक एहम कारण होता है, वो है शिशू को जरूरत के मुताबिक स्तन का दूद ना मिल पाना शिशु को जरूरत के मुताबिक मा का दूद ना मिलने के कई वज़े हो सकते हैं इन्हें चार बर्गों में बांटा गया है पहला है स्तनपान के कारक दूसरा है मा के मनोवे ज्यानिक कारक तीसरा है मा की शारीरिक स्थिती इस टूटॉरियल में हम स्तनपान के कुछ कारकों पर बात करेंगे बाकी के तीन वर्गों को एक अन्य टूटॉरियल में समझाया गया है स्तनपान देर से शुरू करना ही पहला स्तनपान कारक है जनम के एक घंटे के अंदर ही स्तनपान शुरू कर देना चाहिए ऐसा करने से शिशू सीखेगा की कैसे मा के स्तन से गहराई से जुडा जाए गर्भवती महिलाओं को अपने आखरी तिमाही में ही स्तनपान कराने में प्रशिक्षित किया जाना चाहिए जनम के बाद त्वचा से त्वचा का संपर्क स्तनपान शुरू करने के लिए जरूरी है इसे एक दूसरे टुटॉरियल में समझाया गया है स्तनपान का दूसरा कारक शिशू के शरीर की गलत स्थिती है मा को शिशू की गर्दन आगे नहीं जुकानी चाहिए ऐसा तब होता है जब शिशू की नाक निपल के उपर होती है शिशू की नाक के छेद हमेशा निपल की सीध में होने चाहिए बड़ी उम्र के लोग पानी पीने के लिए अपने सर को पीछे करके अपनी गर्दन बढ़ाते हैं इसी तरह दूद पीने के लिए शिशू की गर्दन को आगे की ओर बढ़ाना चाहिए मा शिशू की गर्दन को बढ़ाने के लिए उसे अपने दूसरे स्थन की ओर जादा खीच सकती है मा को शिशू की गर्दन को तिर्चा नहीं गुमाना चाहिए इससे शिशू को दूद निगलने में दिक्कत होगी शिशू की छाती और पेट को हलके से मा की छाती से दबे होना चाहिए स्थन पान के समय शिशू का चहरा मा के स्थन की ओर होना चाहिए ना की मा के चहरे की ओर इस चित्र में क्रॉस क्रेडल होल्ड में शिशू के चहरे की स्थिती बिलकुल सही है शिशू का उपरी होंट दाहिने स्थन पर नौ बजे की स्थिती में है उसका निचला होंट तीन बजे की स्थिती में है शिशु की टांगे मा की बगलों के नीचे अच्छी तरह से टिकी होनी चाहिए नहीं तो शिशु नीचे खिसक जाएगा जिस वजह से वो निपल से दूद पीने लगेगा शिशु के कूले को मा की कोहनी की तह में बैठाया जा सकता है यह शिशु को नीचे फिसलने नहीं देगा तीसरा स्तन पानकारक है शिशु का स्तन से गलत जुड़ाव मा को कम से कम दो से तीन मिनट तक इंतजार करना चाहिए ताकि शिशु अपना मुँ अच्छे से खोल ले यह 120 से 160 डिगरी तक चौड़ा खुला होना चाहिए और तभी मा को अपने स्तन को शिशु के मुँ में डालना चाहिए शिशु के होंट और ठोड़ी कभी भी स्तन के काले भाग से दूर नहीं होने चाहिए शिशु का मूँ मा के स्तन में अच्छे से दबा होना चाहिए नहीं तो दूद पीते समय शिशु के गालों में गड़े पड़ेंगे निपल से जुड़ने पर भी गालों में गड़े पड़ते हैं गालों में गड़े पड़ने का एक दूसरा कारण है शिशु के मुँ में स्तन के काले हिस्से के उपरी भाग का जादा होना मा की उंगलियां जिससे स्तन को सिकोडना हो वे शिशु के होंटों के समानतर होनी चाहिए इससे यह पक्का होगा कि स्तन के निचले भाग का जादा हिस्सा शिशु के मुँ में चला जाए अगर शिशु सिरफ निपल चूसता है तो उसे कभी भी जादा दूद नहीं मिलेगा शिशु का मा के स्तन से गहरा जुडाव बहुत जरूरी है यह जांचना जरूरी है कि क्या शिशु का मा के स्तन से गहरा जुडाव है या नहीं ऐसा करने के लिए मा शिशु के निचले होंट के पास स्तन को दबा सकती है दूद पिलाते समय स्तन के काले हिस्से का पूरा निचला भाग शिशु के मुह में होना चाहिए शिशु का उपरी होंट मा के निपल के ठीक उपर होना चाहिए शिशु का निचला होंट स्तन के काले हिस्से के घेरे तक होना चाहिए यदि स्तन का काला हिस्सा छोटा है तो शिशु का निचला होंट स्तन पर होना चाहिए इससे शिशु को काफी अच्छे से दूद मिल सकेगा मा के स्थन से गहरे जुडाव के बारे में एक अन्य टुटोरियल में समझाया गया है चोथा स्थन पान कारक है मा द्वारा शिशु को पीछे का दूद ना पिलाना शिशु को आगे का दूद पिलाने के बाद पीछे का गाढ़ा दूद भी पिलाना चाहिए यह अच्छे फैट से भरपूर होता है जो शिशु के दिमाग के लिए जरूरी है और व्रिद्धी के लिए भी पीछे का दूद ना पिलाने से वजन नहीं बढ़ेगा मा जांच सकती है कि शिशु को पीछे का दूद पिलाया है या नहीं ऐसा करने के लिए वे अपने हाथ से दूद निकाल सकती है अगर पतला दूद बाहर आता है तो शिशु को अभी तक पीछे का दूद नहीं मिला है मा को उसी स्थन से ही दूद पिलाना चाहिए साथ ही जब वह हाथ से दूद निकालेगी तो उसे गाड़े दूद का अच्छा बहाब दिखाई दे सकता है यह उसी स्तन से दूद पिलाने का एक संकेत है पांचवा स्तनपान का कारक निश्चित समय पर दूद पिलाना है उम्र में बड़ों के भोजन की तरह निरधारित समय पर स्तनपान नहीं दिया जा सकता भूग के शुरुआती संकेतों के हिसाब से ही शिशु को स्तनपान कराना चाहिए भूग के शुरुआती संकेत हैं उंगलियां चूसना, सर को इधर उधर गुमाना वगेरा मा को इन सभी संकेतों को पहचान कर शिशु को तुरंत दूद पिलाना चाहिए उसे शिशु के रोने तक का इंतजार नहीं करना चाहिए शिशु का रोना बहुत भूका होने का संकेत है छटा स्तनपान का कारक है जरूरत के मुताबिक दूद ना पिलाना 24 घंटों में कम से कम, 10 से 12 बार शिशु को दूद जरूर पिलाना चाहिए कितनी बार और कितना जाधा पिलाया जाए ये शिशु की भूप पर निर्भर करता है कभी कभी शिशु एक घंटे में कई बार दूद पिना चाहेगा शिशु जितना चाहे उतनी बारू से दूद पिलाना चाहिए स्तनपान का साथ मुआ कारक है रात को स्तनपान ना कराना रात को दूद पिलाने वाली मा में प्रोलैक्टिन का स्तर जादा होता है प्रोलैक्टिन एक हार्मोन है जो स्तन का दूद बनने में मदद करता है रात को दूद ना पिलाने से मा का दूद बनना कम हो जायेगा इसलिए शिशुओं को रात में कम से कम 3-4 बार दूद जरूर पिलाना चाहिए कभी-कभी शिशु रात में तीन घंटे से ज़ादा तक नहीं जागता शिशु को दूद पिलाने के लिए मा को उसे जगाना चाहिए वह शिशु के पैरों पर गुद-गुदी कर सकती है या शिशु की पीठ पर वह शिशु को बिठा कर भी जगा सकती है स्तनपान का आठवा कारक है थोड़े समय के लिए दूद पिलाना शिशु को तब तक दूद पिलाना चाहिए जब तक वह पीना चाहता हो मा को अपने स्तन से दूद पीते हुए शिशु को नहीं हटाना चाहिए जब शिशु पेट भरे होने का संकेत दे तो ही मा को दूद पिलाना बंद करना चाहिए पेट भरे होने के संकेत हैं अपना मुँ बंद कर लेना, अपना सर मा के स्तन से दूर करना वगेरा स्तन पान का नौवा कारक है शिशु का दूद पीते हुए सो जाना स्तनपान के पहले कुछ हफ्तों में शिशु दूद पीते-पीते सो सकता है इस वजह से शिशु कम दूद पी पाता है जैसा कि पहले बताया गया है कि मा को तुरंट शिशु को जगाना चाहिए उसे तब तक शिशु को जगा कर दूद पिलाना चाहिए जब तक की शिशु दूद पीने से मनाना कर दे। स्तन पान का दस्वा कारक है शिशु को दोनों स्तनों से दूद ना पिलाना। कुछ माएं शिशु को एक ही स्तन से दूद पिलाती हैं, दूसरे स्तन से नहीं। एक स्थन खाली होने के बाद मा को शिशु को दूसरे स्थन से भी पिलाना चाहिए। शिशु खुद तै कर लेगा कि उसे दूसरे स्थन से भी पीना है या नहीं। ग्यारवा स्थन पान कारक है दूर की बोतलों का इस्तमाल करना, निपलों का इस्तमाल करना वगेरा। इन सब चीजों से बचने के लिए मा को स्तन पान का सही तरीका सिखाना चाहिए स्तन पान का आखरी कारक है शिशु को अन्य भोजन या पीने की चीजे देना जनम से लेकर पहले 6 महीनों तक शिशु को सिरफ स्तन पान ही कराना चाहिए बाकी के पीने या खाने की चीजे सुरक्षित नहीं होती और मा के दूद जितनी पौश्टिक भी नहीं उन चीजों से इन्फेक्शन हो सकता है उनसे शिशु का पेट भी भर जाता है फिर ऐसे में शिशु को मा का दूद पीने की भूख नहीं लगेगी अब यह टूटोरियल यहीं समाप्त होता है IIT Bombay से मैं बेला टोनी आपसे विदा लेती हूँ हम से जुडने के लिए धन्यवाद पर्याप्त मात्रा में मा का दूद ना मिलने के अन्यकारणों पर बने स्पोकन टूटोरियल में आपका स्वागत है इस टूटोरियल में हम जानेंगे शिशु को मा का दूद पर्याप्त मात्रा में ना मिलने के कुछ कारण उन कारणों के लिए बताये गए समाधान शिशु को सही मात्रा में मा का दूद ना मिलने के कई कारण हो सकते हैं इन्हें चार वर्गों में बांटा गया है पहला है स्तन पान के कारक इसके बारे में इसी श्रिंखला के एक अन्य टुटॉरियल में बताया गया है दूसरा वर्ग है मा के मनोवैज्यानिक कारक तीसरा है मा की शारीरिक हालत चोथा है शिशु की शारीरिक हालत आईये दूसरे वर्ग के कारणों से शुरू करते हैं हम माऊं के पांच सामान्य मनोवैज्यानिक कारकों पर बात करेंगे पहला मनोवैज्यानिक कारक है मा में आत्मविश्वास की कमी नई माएं अक्सर सही तरह से दूट पिलाने की खुद की शमता पर संदे करती हैं स्तनपान एक हुनर है और इस हुनर को सीखने में समय लगता है। स्तनपान का सही तरीका सीखने के लिए माओं को धैरी पूर्वक सिखाना चाहिए। दूसरा मनोवग्यानिक कारक है मा की चिंता या तनाव। नई माएं शिशु के स्वास्थ क्यों लेकर चिंतित रहती हैं। चिंताएं तनाव पूर्ण समय जैसे की महमारी के दोरान बढ़ जाती हैं। चिंतित माओं को अकसर बोतल से दूद पिलाने की इच्छा हो जाती है। साथ ही तनाव के कारण जरूरत के मताबिक स्थन का दूद नहीं बनता। आराम मिलने के लिए माओं के साथ सहायता करने वाला परिवार होना चाहिए। उनकी शंकाओं का समाधान नियमित रूप से स्वास्थे अधिकारी से करवानी चाहिए। कुछ माएं अपने शिशु को दूद पिलाना पसंद नहीं करती है। इस वजह से शिशु को जरूरत के मुताबिक मा का दूद नहीं मिल पाता। चौथा मनुवज्यानिक कारक मा द्वारा शिशु को अस्विकार करना है। कुछ माओं को शिशु के बारे में बहुत जादा नकारात्मक भावनाएं होती हैं। वे शिशु के जनम पर पच्चताती हैं और उसे नापसंद करती हैं। मा की तरफ से चुमबन जैसे सनेही व्यभार, गले लगाना आदी की कमी होती है। उन्हें बहतर लगता है जब शिशु उनसे दूर होता है। ऐसे मामलों में मा शिशु को स्तनपान बिलकुल नहीं कराती। पांचवा मनुवज्यानिक कारक है मा की ठकान। नई माओं को नींद की कमी होती है और ठकान भी। इस से उनके दूर के बनने पर असर पड़ सकता है। यह बार-बार दूर पिलाने की शमता को भी कम कर सकता है। अब हम कारकों के तीसरे वर्ग की बात करेंगे जो है मा की शारीरिक हालत। मा गर्भ निरोदक गोलियों का प्रयोग कर रही होगी या रक्त चाप कम करने वाली गोलियों का। यह उसके दूर के बनने पर असर कर सकता है। ऐसे मामलों में उसे मदद के लिए अपने डॉक्टर से सलाह लेनी चाहिए। स्तन पान पर असर करने वाला दूसरा कारक है मा की गर्भ हवस्ता। कुछ माएं गर्भ वती होने पर दूद पिलाना बंद कर देती हैं। इससे शिशु को जरूरत के मुताबिक पोशन नहीं मिल पाता। मा को पता होना चाहिए कि गर्भ वती होने पर भी शिशु को दूद पिलाना सुरक्षित है। अगला कारक मा का गंभीर कुपोशन है। यह स्तन के दूद की रचना पर असर कर सकता है। साथ ही शिशु को जरूरत के मुताबिक दूद पिलाने के लिए मा बहुत कमजोर हो सकती है। अगर मा शराब पीती हो तो इससे भी उसका दूद बनना कम हो सकता है। हो सकता है कि शिशु को जरूरत के मुताबिक मा का दूद ना मिले। एक और कारक है मा की धूम्रपान की आदत। धूम्रपान की वज़े से भी दूद कम बन सकता है और यहां तक की दूद की रचना भी बदल सकती है। अगला कारक है मा के अंदर गर्भनाल का बचा हुआ टुकड़ा रह जाना। यह मा के प्रोलैक्टिन के स्तर को बढ़ने नहीं देगा। प्रोलैक्टिन एक हार्मोन है जो मा के दूद के बनने में मदद करता है। इसलिए वह जरूरत के मुताबिक दूद नहीं पिला सकती। हाला की डाक्टरों ने पता लगाया है कि यह एक दुरलब कारण है। मा के स्तन का सही तरह से विक्सित ना होना भी स्तनपान का एक अन्यकारक है। कुछ माओं के स्तनों में दूद बनाने वाले उतक जादा नहीं होते। अगला हम कारकों के चौथे वर्ग पर बात करेंग यह शिशू की शारीरिक हालत है। अपना मुँ स्तन से हटा लेते हैं। शिशु की नाक में सेलाइन की बूंदे डालने से बलगम कम हो सकती है। नाक की सेलाइन की बूंदे दवाई की दुकान में मिलती है। स्तनपान कराने से 15 मिनिट पहले हर नतुने में 4 से 5 बूंदे डालने से बलगम साफ हो जाएगा। बार-बार स्तनपान कराने से शिशु को जल्दी से ठीक होने में मदद मिलती है। कुछ शिशु में पैदाईश से ही जनम दोश होते हैं। जैसे की डाउन सिंड्रोम, कटे होंट या तालू और जनम जात हरिदय रोग। उनकी मासपेशियां भी विक्सित नहीं होती। इन वजहों से उन्हें स्तन को चूसने में मुश्किल होगी। इस तरह के जनम दोश शिशु के दूद पीने की शमता पर असर करते हैं। जनम से लेकर 6 महिने तक के शिशु के लिए सिरफ मा का दूद पीना जरूरी होता है। अच्छे विकास के लिए शिशु को हर रोज जरूरत के मुताबिक मा का दूद पिलाना चाहिए। अगर दूद पिलाने में दिक्कत हो तो तुरंट किसी विशेश अगे से सला लेनी चाहिए। ये पक्का करें कि स्टन पान से शिशु को जरूरत के मुताबिक पर्याप्त दूद मिले। अब ये टुटोरियल यहीं समाप्त होता है। आयाइटी बॉम्बे से मैं बेला टोनी आपसे विदा लेती हूँ। हम से जुडने के लिए धन्यवाद। ये टुटोरियल शारे एक रूप से कैसे मा का स्टन का दूद बढ़ाना। बहुत टाइम ऐसा होता है कि मा बोलती है मुझे दूद नहीं आ रहा है, दूद नहीं है, दूद नहीं है, ठीक है। सबसे पहला कारण ये दूद नहीं आने का कारण है कि मा ने सही तरह से, सही टेकनीक से बच्चे को दूद नहीं पिलाया। जब भी सही टिक्निक से आप दूर्थ नहीं पिलाते हैं तो क्या होता है कि जो स्थन में रहता है तो बच्छे का बढ़ना चाहिए तो बढ़न नहीन बढ़ता है और उस तूद्ध स्थन में रहने से, दीरे दीरे वह स्थन का दूद्ध शूख जाता है, ठीक है. तो सबसे पहले तो आपको, मा को सही टेकनीक से दूद्ध लाना, सिखाना बहुत ही ज़रूरी है, ठीक है. तो वो हमने अरड़ी पहले टॉटॉल्स में दिखाया हुआ है कि कैसी संपान सिखाना है उसको पैटालीस पॉइंट ठीक है दूसरा है कि वो गरम पानी का शेक कर सकती है, मसाज कर सकती है सही तरह से ब्रेस्ट को संपान को पकड़ के बचे के मुग में वो डाल सकती है तो जितना दूद निकालेगी उतना दूसरी टाइम दूद बढ़ेगा रात में भी अगर मा को लगे कि बच्चा तीन गंडे के से जादा सो रहा है धाई गंडे से जादा सो रहा है तो अपना दूद दूद के बाद निकाल के रख सकती है जितना वो दूद निकालेगी उतना वो दूद बचे को मलब शारीरिक तरीकों से स्थन के दूद की मात्रा बढ़ाने के लिए इस पोकन टुटारियल में आपका स्वागत है इस टुटारियल में हम सीखेंगे शारीरिक तरीकों से मा के दूद को बढ़ाने के अलग-अलग तरीके सबसे पहले हम शुरू करेंगे कंगारू मदर केर से जिसमें शिशु को मा के बिना कपड़े पहने शरीर के साथ लंबे समय तक रखा जाता है ध्यान देंग की कंगारू मदर केर करने का तरीका इसी श्रिंकला के अन्य टुटारियल में बताया गया है अगला हम सीखेंगे की कैसे बहतर करें लेट डाउन रिफलेक्स या ओक्जिटोजन रिफलेक्स को पर पहले ये देखते हैं की ओक्जिटोजन क्या है ओक्जिटोजन ऐसा हॉर्मोन है जो लेट डाउन रिफलेक्स को बढ़ावा देता है और इससे शिशु के बारे में सोचते ही दूद बाहर निकलता है। इसलिए दूद के बाहर निकलने के लिए पहले मा को आराम करना चाहिए और फिर अपने शांत शिशु को देखना चाहिए। वो अपने शिशु के महले कपड़े भी सूंग सकती है और मन को खुश करने वाल और स्तनों की मालिश आए देखते हैं गरम पानी का सेक कैसे किया जाए मा को गरम पानी से नहाना चाहिए या फिर अपने स्तन पर हलका गरम कपड़ा रखना चाहिए इन दोनों तरीकों से स्तनों में दूद के संचार में मदद होगी और दूद बाहर निकलेगा अब हम करना सीखेंगे उपरी पीट और गर्दन की मालिश से दूद आराम से बहेगा क्योंकि दोनों की नस एक ही है स्टन पान से पहले स्टन की मालिश से दूद की नलियां खुलेंगी इस से दूद आराम से बहेगा और स्टन पूरा खाली होगा और फिर दूद जादा मात्रा में बनेगा स्टन के दूद की मात्रा बढ़ाने का अगला तरीका है स्टन पर शिशु के मुँगी सही पकड़ देखते हैं ही कैसे किया जाए निपल को शिशु के उपरी होंट पर हलके से चुए इससे शिशु अपना पूरा मुँग खुलेगा और स्टन पर मुँगी सही पकड़ होगी जिसे दूद भी जादा मिलेगा स्टन पन के समय ध्यान दे कि मा नी शिशु के पूरे शरीर को सहारा दिया है और दोनों का पेट एक दूसरे को चुँ रहा है शिशु का सर, गर्दन और शरीर एक सीद में है शिशु की नाक मा के निपल के सीद में है उसकी ठोड़ी को आगे लाते हुए मा के स्टन में हलके से धके ले उसका निचला हुट बाहर की तरफ मुड़ा हो ध्यान दे कि स्टन से जुड़ते समय शिशु मू में एरियोला का निचला भाग जादा ले ताकि एरियोला का उपरी भाग जादा दिखे और निचला कम एरियोला स्टन के आसपास का काला भाग होता है अगला तरीका है हलके से स्टन को दबाना स्टन पान के समय हलके से स्टन को दबाएं हलके दबाव से दूद की नलियों से ज़्यादा दूद निकलता है जब भी शिशू चूसेगा तो उसे ज़ादा दूद मिलेगा स्टन को हलके से दबाना इसी श्रिंकला के अन्य टुटोरियल में बताया गया है एक खास बात ये है कि रात को स्टन पान कराना ज़रूरी है आईए देखे क्यूं रात को स्टन के दूद में प्रोलैक्टिन हॉर्मोन की मातरा बहुत ज़ादा होती है रात में कई बार स्टन पान कराने से दूद की मातरा बढ़ती है इससे शिशू के विकास में मदद होती है स्टन के दूद को बढ़ाने का अगला तरीका है बार-बार स्टन पान कराना शिशु को 24 घंटों में कम से कम 10 से 12 बार स्टन पान कराएं और जरूरी है कि रात में कम से कम 2 से 3 बार उसे भूका ना रखें उसके भूके होने के संकेतों को समझें जैसे हाथ पैर हिलाना उसके गालों को छूने वाली हर चीज की तरफ मुढ़ना और अपना मूँ खोलना। याद रखें, रोता हुआ शिशू बहुत भूका होता है, इसलिए भूके होने के संकेत देखते ही उसे सतन पान कराएं। और पिछला दूद जरूर पिलाएं, जो की स्तन के पिछले भाग में होता है। ये चर्बी से बना होता है और बहुत गाड़ा होता है, इसलिए मा पहले एक स्तन को पूरी तरह खाली करें, फिर दूसरे स्तन से पिलाएं। अब हम बात करेंगे स्तन पान के बाद दूद को निकालने की। इसमें मा अपने हातों से खुद का दूद निकालती है। ऐसा करने के लिए मा एरियूला और उसके बाहर के भाग पर अपने अंगुठे और उंगलियों को रखती है। और हलके से एरियोला को छाती के अंदर की तरफ दबाती और छोड़ती है। ऐसा शिशु के दूद पूरा पीने के बाद भी करना चाहिए। दो बार सनपान कराने के बीच में भी मा को हाथ से दूद निकालना चाहिए। हाथ से दूद निकालने से दूद की मातरा बढ़ती है. याद रखें, प्लास्टिक के निपल और बोतल का दूद इस्तेमाल ना करें. इससे मा का दूद कम बनेगा. गाए या बक्री का दूद भी ना दें. प्लास्टिक के निपल की वज़े से शिशु को मा के स्तन से जुड़ने में मुश्किल होगी. याद रखें, शिशु के रोने का इंतजार ना करें. उसको हलकी-हलकी भूख होने के संकेत देखते ही उसे स्तन पान कराएं. सही जुड़ाव का तरीका सिखा कर स्वास्त सेविका को मा का आत्म विश्वास बढ़ाना चाहिए. रोज शिशु का वजन तोले. उसका 25-30 ग्राम तक रोज वजन बढ़ना चाहिए. शारीरिक तरीकों से स्तन के दूद की मात्रा बढ़ाने का ये स्पोकन टुटॉरियल यहीं समाप्त होता है. IIT Bombay से मैं Bella Tony आपसे विदा लेती हूँ. हमसे जुड़ने के लिए धन्यवाद. कर्यां से स्प्राइब आपसे जुड़ने के लिए हुआ है.